अगर आप ने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप इस बेल पर क्लिक कर देते हैं तो जो भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मांसीज किचिन आज हम बनाएंगे ब्लैक करन चीज केक तो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना यहां मैंने यह नॉर्मल केक मोल्ड लिया है जनरली जब भी कभी हम चीज केक बनाते हैं तो हम इस प्रिंग फॉर्म केक मोल्ड यूज करते हैं जिससे केक बहुत असानी से डी मोल्ड हो जाता है लेकिन अगर आपके पास इस प्रिंग फॉर्म केक मोल्ड नहीं है तो आप आप इस केक मोल्ड में भी बना सकते हैं, यहां मैंने एक क्लिंग रैप लिया है और बहुत अच्छी तरह से हमें केक मोल्ड को कवर करना है, जिससे केक असानी से डी मोल्ड हो जाए, सब तरफ अच्छे से लगाले, इससे जब हम केक को बहार निकालेंगे, तो केक असानी से बहार आ जाएगा अब मैंने यहाँ पर यह बिस्किट्स ली हैं आप अपनी पसंद के कोई भी डाइजेस्टिव बिस्किट्स ले सकते हैं इसे हम चर्ण कर लेंगे और एकदम फाइन पॉडर बना लेंगे मैंने यहाँ पर एक लाइज साइस फुल पैकिट यूज किया है बिस्किट्स का और साथ ही हम लेंगी हाँ पर मैल्टेट बटर जिसमें मैं इस बिस्किट्स के पॉडर को डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे यहाँ मैंने आधा बावल मैल्टेट सॉल्टेट बटर लिया है जितनी आपको जरुरत लगे उसे साथ से आप इसमें बटर यूज करें बिस्किट का पॉडर इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए अब हमके एक मोल्ड लेंगे बिस्किट और बटर के मिक्षर को हम इसमें डाल देते हैं और इसे हमें एकदम एक सार फैलाना है इसे अच्छी तरह से प्रैस करते हुए फैला लें इसकी हमें एक लेयर सेट करनी है और अब हम इसको पंदरा मिनिट के लिए फ्रिज में रख देते हैं जिससे यह लेयर एक दम सेट हो जाएगी और थोड़ी हार्ड हो जाएगी केक को सेट करने के लिए मैंने हाँ पर यह चाइना ग्रास लिए है यह 10 ग्राम चाइना ग्रास है तो मैं एक बार इसको ब्लेंडर में चर्ण कर लेती हूं आप चाहें तो जेलेटिन या फिर अगर-गर भी यूज कर सकते हैं इसे में एक पैन में निकाल रही हूं और इसमें अब हम डालेंगे एक कप भर के पानी लगभग ये 210 एमल पानी है अब हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे पका लेंगे जब तक अच्छी तरह से डिजॉल्व न हो जाए ये देखिए मैंने इसको एक दम लो फ्लेम पे डिजॉल्व किया है ऐसा करने में 10-15 मिनट लग सकते हैं आपको इस बात का ध्यान रखना है इसे हमें बॉइल नहीं कर पीस लेती हूं अगर आप पॉड़र्ट शुगर यूज कर रहे हैं तो आपको इसको अलग से पीसने की ज़रूरत नहीं है चीनी को मैंने पीस लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक कप दही लेंगे और थ्री फोर्थ कप हम पनीर लेंगे चीनी के कॉएंटिटी आप सा वैनिला एसेंस और एक बाउल हम इसमें डालेंगे ब्लैक करंट क्रश की कॉंटिटी मैंने थोड़ी ज्यादा रखी है क्योंकि हम यहां पर ब्लैक करंट चीजकेक बना रहे हैं तो इसका फ्लेवर स्ट्रॉंग होना ज़रूरी है तेकिन एक बात का ध्यान रखें रखे सेट करने के लिए डालेंगे चाइना ग्रास जब आप इसमें चाइना ग्रास एड करें तो ध्यान रखें यह थोड़ी ठंडी होनी चाहिए एक दम गरम चाइना ग्रास हमेश में आड नहीं करनी है और एक बार फिर से इसको हम चर्ण कर लेते हैं जिससे यह भी अच्छी तरह से इसके साथ मिक्स हो जाए जीज के का मिक्षेर अब एकदम तयार हो गया है अब बिस्किट के लिए अर्भी अब सैट हो गई है तो इसको इसमें डाल देते हैं एक बार इसको अच्छी तरह से हम टैप करेंगे और इसे हम कम से कम 5 से 6 गंटे के लिए या फिर ओवर यह देखिए पूरी रात इसे फ्रिज में रखने के बाद केक अप सैट हो गया है अब हम इसे अराम से बाहर निकाल लेंगे जब आप केक को डिमोल्ड करेंगे तो हो सकता है कि इसकी शेप थोड़ी सी खराब हो जाए क्योंकि हमने इसे केक मोल्ड में नहीं बनाया था तो आ आपको इसे बहार आगिया है और बहुती अराम से हम क्लिंग रैप को अलग करेंगे और केक मोल्ड वे एकदम क्लीन है कि बहुती जेंटली आपको इसे प्लेट पर ट्रांसफर करना है नहीं तो यह टूट सकता है गार्निशिंग के लिए मैंने आपे चॉकलेट चिप्स औ चॉकलेट वर्मिस लीज ली है ब्लैक करंट चीजकेक बनके तयार है तो इस रेसिपी को आप अपने घर पर एक बास ज़रूर ट्राय करें और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच पो वाचिंग सी यू इन म